दोस्तों मान के चलिए दोनों के बैक में ना सिर्फ एक ही मेन कैमरा दिया गया भाई, क्योंकि मैक्रो बोके ये तो बेकार ही है, यूजलेस कैमरा, कोई फायदा नहीं है इनका।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कंपैरिजन करेंगे Infinix Hot twenty five G smartphone को Oppo K ten smartphone के साथ में, और आपको बताएंगे कि इन दोनों स्मार्टफोन में से आखिर कौन सा वाला आपकी नीड के अकॉर्डिंग ज़्यादा बढ़िया है। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो की शुरुआत करते हैं। और सबसे पहले हम बात करेंगे दोनों स्मार्टफोन्स के डिस्प्ले की। तो आपको बता दूं कि Infinix के अंदर हमें सिक्स पॉइंट सिक्स इंचेस की full H D plus I P S L C D display दी गई है, जो कि वन ट्वेंटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। और वहीं दूसरी तरफ Oppo के अंदर हमें six point five nine inches की full H D plus I P S L C D display दी गई है, जो कि नाइंटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करती है। यानी कि दोस्तों डिस्प्ले यहाँ पर भाई कंटेंट वॉचिंग के हिसाब से दोनों स्मार्टफोन्स की एकदम बढ़िया है। लेकिन यार अगर आप एक गेमर हैं और गेमिंग के हिसाब से डिस्प्ले चाहिए ना भाई, तब आप यहाँ पर Infinix की तरफ जरूर से जाइए, क्योंकि वन ट्वेंटी हर्ट्ज का हायर रिफ्रेश रेट ना आपको स्मूथली वाली गेमिंग करवा देगा। और दोस्तों अगर हम बात करें ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो यहाँ पर Infinix का phone out of the box Android twelve के साथ में आता है, जो कि X O S ten point six पर बेस्ड है। वहीं दूसरी तरफ Oppo का फोन Android eleven के साथ में आता है, जो कि Color O S eleven point one पर बेस्ड है। यानी कि दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम के मामले में तो Infinix का फोन ही विनर है, क्योंकि आउट ऑफ the box हमें Android twelve मिल रहा है भाई, अच्छी बात है। और अगर दोस्तों हम बात करें चिपसेट की, तो Infinix के अंदर हमें Dimensity eight one zero five G chipset दिया गया है, जो कि सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। वहीं दूसरी तरफ Oppo के अंदर हमें Snapdragon six eighty four G chipset दिया गया, जो कि सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। वैसे तो दोस्तों डे टू डे परफॉर्मेंस के हिसाब से दोनों चिपसेट यहाँ बढ़िया है, लेकिन यार अगर आप एक गेमर है और गेमिंग के हिसाब से भी चाहिए ना भाई चिपसेट, तब आप यहाँ पर Infinix की तरफ जरूर से जाइए, क्योंकि ये जो Dimensity eight one zero ना भाई बढ़िया चिपसेट है, गेमिंग आपको मजेदार वाली करवा देगा। और वहीं अगर मैं बात करूं AnTuTu score की, तो Infinix phone का आता है तीन लाख दस हजार के करीब, वहीं दूसरी तरफ Oppo phone का आता है दो लाख सत्तर हजार के करीब। यानी कि दोस्तों यहाँ पर AnTuTu के मामले में भी Infinix का फोन ही विनर है। और दोस्तों अगर हम बात करें यहाँ स्टोरेज की, तो उसमें तो भाई फर्क है, क्योंकि Infinix phone के अंदर हमें E M M C five point one वाली स्टोरेज दी गई है, वही यार पुराने जमाने की स्टोरेज है इनके पास तो। लेकिन वहीं दूसरी तरफ Oppo के अंदर हमें U F S two point two वाली स्टोरेज दी गई है। यानी कि दोस्तों स्टोरेज के मामले में Oppo का फोन ही बढ़िया है। साथ ही यार दोनों स्मार्टफोन यहाँ पर L P D D R four X RAM को भी सपोर्ट करते हैं। और अब बारी आती है दोस्तों बैक कैमरा सेटअप की, तो Infinix के बैक में हमें ड्यूअल कैमरा का सेटअप दिया गया है, वहीं दूसरी तरफ Oppo के बैक में हमें ट्रिपल कैमरा का सेटअप दिया गया है। और सबसे पहले हम बात करेंगे Infinix की, तो इस फोन का मेन कैमरा पचास मेगापिक्सल का और एक ए आई लेंस दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ Oppo phone का मेन कैमरा पचास मेगापिक्सल का, बोके कैमरा है दो मेगापिक्सल का और जो मैक्रो कैमरा वो भी है दो मेगापिक्सल का। यानी कि दोस्तों आप मान के चलिए दोनों के बैक में ना सिर्फ एक ही मेन कैमरा दिया गया भाई, क्योंकि मैक्रो बोके ये तो बेकार ही है, यूजलेस कैमरा, कोई फायदा नहीं है इनका।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
इनकी जगह पर अगर कंपनी अल्ट्रा वाइड दे देती ना तो ज़्यादा बढ़िया रहता। और यार अगर मैं बात करूँ ना फ्रंट कैमरा की, तो इन्फिनिक्स के फ्रंट में हमें आठ मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा ही दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ ओप्पो के फ्रंट में हमें सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। यानी कि दोस्तों सेल्फी लवर्स के हिसाब से यहाँ पर ओप्पो का फोन ही बढ़िया है। और अगर हम बात करें यहाँ मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग की, तो इन्फिनिक्स फोन के फ्रंट और बैक कैमरा से हम मैक्सिमम टू के तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ ओप्पो फोन के फ्रंट और बैक कैमरा से हम मैक्सिमम टेन एटी पिक्सल तक की वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों मैक्सिमम वीडियो रिकॉर्डिंग के मामले में इन्फिनिक्स का फोन ही विनर है। और अब बारी आती है दोस्तों बैटरी डिपार्टमेंट की, तो दोनों स्मार्टफोन यहाँ पर पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी के साथ में आते हैं। यानी कि दोस्तों एक से डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप आपको आराम से मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यार अगर हम बात करें ना फास्ट चार्जिंग की, तो उसमें तो भाई फर्क है, क्योंकि इन्फिनिक्स का फोन यहाँ पर सिर्फ अठारह वोल्ट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। वहीं दूसरी तरफ ओप्पो का फोन तैंतीस वोल्ट की फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। यानी कि दोस्तों अगर आपको अच्छी फास्ट चार्जिंग वाला स्मार्टफोन लेना ना भाई, तब आप यहाँ पर ओप्पो की तरफ जरूर से जाइए। और अब बारी आती है दोस्तों नेटवर्क कनेक्टिविटी की, तो यहाँ पर इन्फिनिक्स का फोन फाइव जी कनेक्टिविटी के साथ में आता है, जो कि बारह फाइव जी बैंड को सपोर्ट करता है। यानी कि दोस्तों अगर आपको ट्रूली फाइव जी वाला फोन चाहिए ना भाई, जिसमें कि मेजर सारे बैंड्स कवर हो रखे हो भाई, इंडियन बैंड्स, तब आप यहाँ पर इन्फिनिक्स की तरफ जरूर से जाइए। भाई इस मामले में ना इन्फिनिक्स ने काफी बढ़िया काम किया है। और वहीं दूसरी तरफ ओप्पो का फोन फोर जी कनेक्टिविटी के साथ में आता है। और दोस्तों अगर हम बात करें three point five M M jack की, तो हमें दोनों स्मार्टफोन के अंदर दिया गया है। और अब बारी आती है भाई स्पीकर्स की, तो यहाँ पर इन्फिनिक्स का फोन सिंगल स्पीकर के साथ में आता है, वहीं दूसरी तरफ ओप्पो का फोन स्टीरियो स्पीकर के साथ में आता है। और दोस्तों सिक्योरिटी के लिए हमें दोनों स्मार्टफोन के अंदर side mounted fingerprint sensor plus face unlock भी दिया गया है। और अब लास्ट में हम बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन्स की प्राइसिंग की, तो आपको बता दूं कि इन्फिनिक्स फोन के चार प्लस चौसठ जीबी वेरिएंट की कीमत है बारह हजार रुपये, वहीं दूसरी तरफ ओप्पो फोन के छह प्लस एक सौ अट्ठाईस जीबी वेरिएंट की कीमत है पंद्रह हजार रुपये। बाकी दोस्तों पसंद आपकी है कि आपको इन दोनों स्मार्टफोन में से किस वाले को बाय करना है, इन्फिनिक्स को या ओप्पो को, कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिएगा। और अगर मैं यहाँ पर अपना पॉइंट ऑफ व्यू दूं ना इन दोनों स्मार्टफोन के लिए, तो देखिए दोस्तों अगर आपको ट्रूली फाइव जी फोन चाहिए, एक अच्छी डिस्प्ले चाहिए, बढ़िया चिपसेट चाहिए ताकि गेमिंग भी आप मस्त वाली कर पाओ, और हाँ यार बाकी थोड़ी बहुत चीजें जैसे कि कैमरा के मामले में और फास्ट चार्जिंग के मामले में आप कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो, और आपका बजट भी बारह हजार रुपये तक का ही है, तब आप यहाँ पर इन्फिनिक्स की तरफ जरूर से जाइए। लेकिन दोस्तों अगर आप फोर जी फोन के साथ कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो, मतलब फाइव जी आपकी मेन प्रायोरिटी नहीं है, लेकिन आपको फास्ट चार्जिंग चाहिए, फ्रंट कैमरा अच्छा चाहिए और साथ ही स्टीरियो स्पीकर्स भी चाहिए, तब आप यहाँ पर ओप्पो की तरफ जरूर से जा सकते हैं। तो बस दोस्तों यही थे मेरे कुछ ऑनेस्ट ओपिनियंस इन दोनों स्मार्टफोन्स के लिए। और अगर आप इन दोनों में से किसी वाले को बाय करना चाहते हैं तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप इन्हें बाय कर सकते हैं। साथ ही स्मार्टफोन से रिलेटेड ऐसे इंटरेस्टिंग कंपैरिजन देखने के लिए हमारे चैनल Gadgets Point को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।